हाय एवरीवन, नमस्कार। मैं हरबीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल स्टडी 24 Official में। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ आप बने रहिए। जैसा आपने टाइटल और थंबनेल में देखा है। और इससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप DSSSB के किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ओनली 300 रुपीज़ की मंथली फ़ीस के अराउंड में हमारी टीम आप लोगों के लिए notes, previous years question paper, mock test, even special NTT, librarian, music सभी के लगभग नोट्स अवेलेबल हैं। तो दिए हुए नंबर पे आप मैसेज कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि दिवाली तक आप लोगों को 40% तक डिस्काउंट मिलेगा। तो आप आज ही दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे, आपने एक न्यूज़ काफ़ी देखी होगी कि DSSSB के अंदर अभी क्या हुआ है कि जैसे यूपीएससी या SSC में एग्ज़ाम्स होते हैं तो इसी तरह से यहाँ पे भी बदलाव हुआ। तो क्या वो बदलाव हैं, उन पे हम सारी चीज़ों पे बात करेंगे। तो भाई सबसे पहले ये नोटिस आया था, मैं आपको बता देता हूँ, 22/10/2021 को, 22 तारीख को आया था। और इसमें जो यहाँ पे सिंपल मैं आपको समझा देता हूँ, जैसे मान के चलो छोटा सा कोई एग्जांपल लेता हूँ मैं, जिससे आपको बड़े अच्छे से समझ आ जाएगा। जैसे सपोज करो यहाँ पे ये है ट्वेल्थ पास और इक्विवेलेंट। तो यहाँ पे क्या है कि ये जितनी भी पोस्ट है, जैसे एलडीसी हो गया, जूनियर स्टेनोग्राफर हो गया, स्टेनोग्राफर ग्रेड, ग्रेड मतलब, अ, 3 हो गया, एलडीसी हो गया, तो मतलब जो भी यहाँ पे ये हैं, ये काफ़ी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज आती हैं। आप यहाँ पे देखिए भाई, एमसीडी में भी आती है, एमएआईडीएस में भी आती है, डीपीसीसीसी में भी आती है, D double T D C में भी आती है। मतलब इस तरह से बहुत जगह वैकेंसीज आती हैं। और इनका क्वालिफिकेशन क्या है, ट्वेल्थ है। तो अब क्या होगा कि इनका एक एग्ज़ाम होगा, इनका क्या होगा, एक एग्ज़ाम होगा। और जैसे यूपीएससी वगैरह में होता है तो उसके बाद ये डिपार्टमेंट में बच्चों को भेज दिया जाएगा। जैसे हो सकता है भाई उनके मार्क्स के हिसाब से या उनको चॉइस दी जाए इस हिसाब से। तो अब क्या है कि इन जगह बहुत सारे एग्ज़ाम कराने की ज़रूरत नहीं है। अब क्या है कि कुछ ही एग्ज़ाम करा के, मतलब एक ही एग्ज़ाम में इन सब का मतलब कंप्लीट कर देंगे। ए-, ऐसे ही मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ जो हमारे काम की चीज़ है। मतलब इसमें बहुत सारा है, आप नोटिस लेना चाहते तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे आप ये ले सकते हैं। तो भाई यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, अ, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी किधर गया, अ, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी, भाई रुको रुको रुको, हम्म, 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 ये कहाँ गया, अ, ये तो यहाँ पे दिख ही नहीं रहा, हाँ हाँ ये रहा। तो यहाँ पे आप ये देखिए असिस्टेंट टीचर प्राइमरी, तो इसमें क्या है, twelfth pass equivalent and two years diploma certificate course in elementary teacher education course, junior basic training और इक्विवेलेंट और bachelor of elementary education from a recognised institute. तो ये वैकेंसीज किस में आती थी, एनडीएमसी में आती थी, डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में आती थी, एमसीडी में आती थी। और ये क्या होता था, तीन जगह प्राइमरी की वैकेंसी जाती थी। अब क्या होगा कि एक जगह एग्जाम हो जाएगा और सभी में बच्चों की चॉइस के हिसाब से या उनके मार्क्स के हिसाब से उनको भेज दिया जाएगा। मतलब अब तीन जगह एग्जाम कराने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ है, ये बदलाव हुआ है। इससे आपको डरने की भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, हालांकि देखो क्या होता है, मान के चलो दो तीन जगह एग्जाम होते थे तो बच्चों को कई बार ऐसा होता था प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, दूसरी बार अच्छी कर ली, आइडिया लग गया। लेकिन अब क्या है कि एक ही बार एग्जाम देना पड़ेगा, वही आप लोगों के लिए फाइनल होगा। ऐसे बहुत सारे इसमें बदलाव हुए हैं, तो आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है टेलीग्राम का, वहाँ पे मैं पीडीएफ ये शेयर कर दूंगा, तो आप देख सकते हैं। और इस तरह की और भी अगर आप, आपको अपडेट चाहिए तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। So thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।